बिहार ने पर्यटन के मामले में एक कदम और बढ़ा दिया है। बिहार के राजगीर में एक सौ इक्यानवे दशमलव एक दो हेक्टेयर में फैले राजगीर Zoo safari का आज सीएम नीतीश कुमार लोकार्पण करेंगे। यह Zoo safari नीतीश कुमार के प्रयास से बना है। राजगीर में Zoo safari के बनने से यह पर्यटकों के लिए बड़ा आकर्षण का केंद्र बन चुका है। एक सौ इक्यानवे दशमलव एक दो हेक्टेयर में फैले Zoo safari के उद्घाटन के बाद यह पर्यटकों के लिए रोमांच से भरा होगा। यहाँ पर्यटक राजगीर की हसीन वादियों का आनंद ले सकेंगे। साथ ही शेर से लेकर दूसरे जानवरों को भी बंद गाड़ी में बैठकर खुले में घूमते हुए देख सकते हैं। बुधवार को होने वाले लोकार्पण कार्यक्रम में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ बिहार के दोनों डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी भी मौजूद रहेंगी। आपको बता दें कि मंगलवार को Zoo safari का जायजा लिया गया था और वहां तैयारियों की अंतिम तौर पर समीक्षा की गई थी। जायजा लेने के बाद Zoo safari के डायरेक्टर हेमंत पाटिल ने कहा है कि लोकार्पण कार्यक्रम को सोशल मीडिया के जरिए लाइव किया जाएगा। बिहार के पर्यटन को बूस्ट देने वाले राजगीर Zoo safari के निर्माण पर कुल 177 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। यहाँ पटना के चिड़ियाघर से 35 जानवर लाकर छोड़े गए हैं, तो वहीं पश्चिम बंगाल और गुजरात के चिड़ियाघर से बाघ और शेर भी लाए गए हैं। राजगीर की पहाड़ी और जंगली इलाके में इस Zoo safari का निर्माण कराया गया है। इस Zoo safari को खूबसूरत स्वर्णगिरी पर्वत और वैभवगिरी पर्वत के बीच घाटी वाले हिस्से में विकसित किया गया है। इस Zoo safari में बहत्तर हेक्टेयर में बना मृग विहार भी शामिल है। आपको बता दें कि इससे पहले बिहार में ग्लास ब्रिज बनकर तैयार हुआ था, जिसे देखने के लिए पर्यटकों का सैलाब उमड़ा रहता है। तो अब वहीं अब बिहार में Zoo safari भी बनकर तैयार है, यानी अब बिहार पर्यटन के फील्ड में अपना कदम जमाने की कोशिश कर रहा है।